अब 56 दिनों तक बिना टिकेट के ट्रेन से कीज़े सफर नहीं रोके का टीटी आराम से कीज़े लंबी लंबी यात्राएं नहीं लगानी पड़ेंगी प्लैटफॉर्म पर लाइन रेल्वे विभाग ने कर दी 56 दिन वाली फाइल पर साइन हमारे साथ जान लीजिये पूरी बात और उठाई ये लाब यात्री गंड क्रप्या ध्यान दे अब आपको टिकेट नहीं लेनी है अभी आपके हाथों में जो टिकेट है उसी से आप 56 दिन तक सफर कर सकते हैं आपके कान बिल्कुल भी धोका नहीं खा रहे आप बिल्कुल सही और सटीक सुन रहे हैं दरसल ऐसा ही होने जा रहा है अब आपको railway platform पर अपनी टिकेट के लिए लंबी-लंबी लाइनों में नहीं लगदा होगा क्योंकि आपकी एक टिकेट अप 56 दिनों तक काम आएगी ये नया नियम भारत सरकार के द्वारा बनाया गया जिसका लाव रेल गाड़ी में सफर करने वाला कोई भी उठा सकता है आज हम आपको सरकार की इसी नई योज़ना के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपको भविश्य में बहुत लाव देने वाली है दरसल रेलवे की ओर से सर्कुलर ज्वरणी टिकेट के नाम से एक special टिकेट जारी किया है जिसमें इस सर्कुलर ज्वरणी टिकेट को आधार मान कर आठ अलग अलग स्टेशनों से टिकेट किया जा सकता है कई स्टेशन में चड़ सकते हैं और दूसरी जगर तक पहुंच सकते हैं वैसे इस टिकेट का जाद तर रुपियों घूमने के शौक रखने वाले लोग या फिर तीर्थ यात्री द्वारा लंबे समय के लिए किया जा सकता है और सबसे खास बात ये सर्कुलर टिकेट कोई भ कर सकते हैं मान दीजिए अगर अपने उत्रप्रदेश से यात्रा की शिरुवात की है और आपको नई दिल्ली तक जाना है तो आप नई दिल्ली से वापस उत्रप्रदेश के लिए आ सकते हैं फिलहाल ग्यात रहे कि सर्कुलर जर्णी टिकेट सीधे काउंटर से नहीं खरी सकते हैं इसके लिए आपको अपलाय करना होगा साथ ही अपने ट्रावल रूट की पूरी जानकारी भी रेल विभाग को साजा करनी होगी अब आपके जहल में ये प्रशन उट रहा होगा कि अगर आप 6 महीने बाद वापस आएं तो भी क्या टिकेट वैलिट रहेगी तो इ लेकिन इस टिकेट की वैलिटी अक्सर यात्रियों की सुविधा अनुसार बढ़ाई जादी रही है रेलवे विभाग का ये नियम दूर की यात्रा करने वालों के लिए सरल होगा उनको बार बार टिकेट नहीं लेना पड़ेगी जिससे उनको समय भी बचेगा तो वहीं ट टिकेट लेने वालों के लिए कार्फी आरामदायक होगा जो लोग 56 दिन वाली टिकेट लेंगे उनका बार बार उतरना नहीं होगा जिसे उनके सामान की सुरक्षा भी बनी रहेगी रेल विभाग के इस अन्यम को लेकर एक शोशल मीडिया यूजर लिखता है कि भारत के को जोई भी आर्ट स्थान च्वैन कर ले चाहिए वो तीर्थ स्थल है या परिटन स्थल कहां से शुरू करोगे किस रास्ते से जाओगे कौन-कौन से स्थान पर कितने दिर रहोगे और किस रास्ते से लोटोगे कितनी सीट का पूरे विवरन का ब्यारा सर्कुलर पास बनवा है हमारे साथ साथ करें ब्यूर रिकोर्ट पीडियन न्यूज